आपकी भी अगर दीपक बुझ जाने के बाद ऐसी आकृति बच जाती है तो ये आकृति काफ़ी चमत्कारी होती है। इस आकृति को आप अपने पास रखें, इसको किसी साफ सुथरी डिब्बी में निकाल लें और अगर आप हनुमान जी की आराधना करते हैं तो इसमें आप हनुमान जी पर चढ़ाए जाने वाला सिंदूर लेकर आएँ, उसमें थोड़ा सा चमेली का तेल डालें और इसका तिलक करना शुरू करें। इसका तिलक हमें अपने दोनों भौहों के बीच करना है। उससे आगे जहाँ पर आ, हमारा एक जब हम पैदा होते हैं जो जिसको काग कहते हैं, जो बहुत ही कम प्रेशर का जैसे फड़कता है, उस वहाँ पर तिलक करना है। आपको अपनी चोटी पर तिलक करना है, पीछे गुद्दी में तिलक करना है, आपको अपने कंठ पर तिलक करना है। ये तिलक आप चाहे हल्के हल्के करो, ज़्यादा नहीं है कि आपने ज़्यादा ही सिंदूर लगाना है, आपको हल्का हल्का यहाँ पर तिलक करनी है। हृदय पर तिलक करना है, नाभि पर तिलक करना है। इससे आपको बहुत ज़्यादा चमत्कारी फ़ायदे होंगे। अगर आपके घर में आपका बच्चा है जो कहना नहीं मानता है या किसी को नेगेटिविटी है तो उसका भी आप तिलक, उस बच्चे को भी तिलक कर सकते हैं। और जिसको नेगेटिविटी है उसको तिलक करते वक्त आपने सीताराम सीताराम या हनुमान जी की हनुमान चालीसा आपको आती है, वो पढ़ते हुए तिलक करें। किस प्रयोजन से तिलक कर रहे हैं आप, वो भी ज़रूर भगवान को बताएं। अगर आपका बच्चा कहना नहीं मानता है तो तब भी तिलक लगाते वक्त आप कहें कि हे मेरे प्यारे हनुमान जी, मेरा बच्चा थोड़ा सा आज्ञाकारी हो जाए, आज्ञाकारी हो जाए, जीवन में वो सफल हो जाए, इस कामना के लिए मैं आपका ये चमत्कारी तिलक कर रहा हूँ और आप उसे अपनी शरण में लें। ऐसे करके उसको तिलक लगाना शुरू करें। ये तिलक आप सोते वक्त भी कर सकते हैं। जो व्यक्ति बाहर जाते हैं, ऑफिस जाते हैं या बच्चा स्कूल जाता है, तो कई बार आपको लगता है कि उस टाइम तिलक करना ज़्यादा हमें अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप इसको शाम के टाइम जब आप पूजा करते हैं उस टाइम भी आप तिलक कर सकते हैं। अगर किसी को बीमारी ज़्यादा है, नेगेटिविटी ज़्यादा है, तो ये तिलक दोनों टाइम आपने करना है, सुबह भी और शाम भी करना है। और हनुमान चालीसा का पाठ या बजरंग बाण का पाठ करते करते ये तिलक लगाना है उस व्यक्ति को। अगर आप अपनी शक्तियाँ जागृत करने के लिए ये तिलक लगाते हैं तब यही कि मेरी जो शरीर में जितने भी चक्कर हैं वो जल्दी जागृत हों और मैं भी दूसरों की मदद कर पाऊँ। हे मेरे हनुमान जी, मुझे ऐसा आशीर्वाद प्रदान करें। ये स्पेशल उपाय मैंने हनुमान जी की पूजा करने वाले व्यक्तियों के लिए बताया है कि इसमें आकृति को और उसमें थोड़ा सा सिंदूर और उसमें चमेली का तेल मिलाना है। इनका आप जब प्रयोग करना शुरू करेंगे तो ये प्रयोग कम से कम इकतालीस दिन तक लगातार आपने करना है, क्योंकि जब हम कोई चीज़ प्रयोग करना शुरू करते हैं, उसकी एनर्जी ग्रहण करना शुरू करते हैं, तो उसको टाइम लगता है। जैसे डॉक्टर ये कहते हैं कि अच्छा खाओगे तो आपको पंद्रह बीस दिन के बाद शरीर में अच्छा प्रभाव दिखेगा। ऐसे ही इस प्रयोग को करना आप शुरू करें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। बोलो जय श्री राम।